Tossed chicken tawa.
Tossed chicken tawa की तैयारी भी हो चुकी है और फ्राइंग पैन में बढ़िया सा तेल भी रख दिया है हमने, लेकिन इसकी सामग्री क्या है वो हमने नहीं जानी है। प्लीज हमें बता दीजिए सामग्री क्या है।
हाँ, boneless chicken है, चावल का आटा है, हरी चटनी है, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर है, एक नींबू है, मिर्च है और नमक है।
ओके, बराबर, ओके, हम्म, बराबर। सामग्री हमने देख ली है, थोड़ी सी है, काफी कम है। सिर्फ मुझे एक सवाल पूछना है कि ये सफेद मिर्च पाउडर क्यों इस्तेमाल कर रहे हो?
सफ़ेद मिर्च इसलिए कि ताकि उस dish का अलग से स्वाद आए, बाहर का फ्लेवर आए, कॉन्टिनेंटल dish तैयार करने के लिए फ्लेवर दिया है।
अच्छा, मतलब तुम्हारा कहना है कि कॉन्टिनेंटल dish में सफेद मिर्च पाउडर का इस्तेमाल होता है, मतलब हम लोग इंडियन कॉन्टिनेंटल dish बनाने का प्रयास कर रहे हैं।
हाँ हाँ, करते हैं।
ओके, सामग्री हमने जान ली है, अब चलते हैं कृति की तरफ। आगे क्या है कृति हमारी, बताइए।
boneless chicken लेना है और उस पर ये ग्रीन चटनी, ग्रीन चटनी में पुदीना, अदरक, लहसुन आदि मिक्स किया हुआ है। हाँ, अदरक लहसुन, हाँ।
पुदीना, अदरक, लहसुन, ओके, हम्म हम्म,
हल्का सा नमक डालें क्योंकि उसको चटनी में भी मिलाया है।
बराबर, हाँ हाँ।
इसको अच्छे से मैरिनेट कर लेना है।
ये चटनी हर हिस्से को लगनी चाहिए, ठीक है, तो ही मजा आएगा, नहीं तो मजा नहीं आएगा। ओके ओके, अच्छा, ज्यादा देर रखना नहीं ना इसे?
ये अच्छे से मैरिनेट हो गया है। नहीं नहीं, let's quick.
Okay okay,
अब हम चावल का आटा इसमें निकाल लेंगे और ये जो chicken है boneless chicken, ये हल्के से इसमें डीप करके,
हम्म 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 हम्म, ओके ओके,
और इस chicken को पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब इसे उबालने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि boneless chicken है तो जल्दी से तेल में पक जाएगा।
हाँ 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 हाँ, करेक्ट करेक्ट, बस बस बस। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं, क्या है कि खाने को तैयार हो जाए ना जल्दी। मतलब इस व्यंजन का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा है? वो जो चटनी आप बना रहे हो <clears throat> उस चटनी का ज्यादा महत्व है।
हाँ, ज़्यादा महत्व है।
वो चटनी जितनी अच्छी होगी उतना ही अच्छा मैरिनेट होगा और स्वाद भी बढ़िया होगा।
हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ,
ओके, बस अब इसकी पलटी मारी की बाहर निकाला और खाने को तैयार।
थोड़ी देर पाँच मिनट तक उसे पकने देना है।
हाँ हाँ हाँ,
थोड़ा टाइम लगेगा।
हम्म हम्म लेकिन मेरे हिसाब से ये बिल्कुल आसान recipe है, झटपट होने वाली recipe है।
हम हाँ, झटपट होने वाली।
चटनी अगर आपके घर पे रेडी हो ना तो सिर्फ बोनलेस लाइए और फटाक से, कोई मेहमान आए हो तो। ओके केतन, ये अब तैयार हो गया ना?
हाँ हाँ, ये chicken तैयार है अभी पूरी तरह से।
ओके, गैस बंद कर दूं?
हाँ,
अच्छा अच्छा, ओके। अब इसका क्या करना है?
अब वो वेजिटेबल है उससे थोड़ा टॉस कर लेंगे, नमक और काली मिर्च डाल के।
बराबर,
हाँ,
नमक डालूं इसमें?
थोड़ा सा नमक डालें। अब काली मिर्च।
आ, समझो कि एक आध कोई नॉनवेज खाने वाला नहीं है, तो इसमें से हम आ, क्या यूज कर सकते हैं?
हाँ, chicken के अलावा हम टोफू या <clears throat> सोया चंक इस्तेमाल कर सकते हैं और उसमें चटनी लगा के ये हम ऐसा कर सकते हैं।
ओके, same procedure. Okay,
Same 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 procedure. Chicken डालेंगे।
बस अब प्लेट में लेके खाने की शुरुआत करनी है।
हाँ।
आप भी पेन हाथ में लीजिए और लिखने की शुरुआत कीजिए। सामग्री और कृति।
Tossed chicken Tawa बनाने के लिए लगने वाली सामग्री: boneless chicken, चावल का आटा, हरी चटनी, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, प्याज और टमाटर, नींबू, सफेद मिर्च पाउडर और नमक। कृति: सबसे पहले boneless chicken को नमक और हरी चटनी लगाकर मैरिनेट कर लें। ये मैरिनेटेड पीसेस चावल के आटे में लपेटकर फ्राई कर लें। पैन में तेल गरम करके उसमें कटा हुआ टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च, नमक और सफेद मिर्च पाउडर डाल के टॉस करें। उसमें chicken डाल के थोड़ा पका लें और फिर इस dish को सर्व करें।